अपनी काबिलियत। जी हाँ बिल्कुल आ, सही सुना आपने। अपनी योग्यता को सदा बरकरार रखें। काबिलियत एलिजिबिलिटी जिसे बोलते हैं ना। क्योंकि सूरज ढलते ही लोग अपने दरवाजे बंद कर लेते हैं। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपनी स्पेशल क्लास में। आज का ये क्लास भले छोटा ही होगा लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। गागर में सागर। एक चीज़ ध्यान रखना, रील में जो इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे या कहीं भी कच्चा पक्का बादाम देख रहे हो दिन भर ना, उसमें कुछ हासिल नहीं होने वाला सिवाय बर्बादी के। यहाँ पर अपना अगर आप 20 मिनट देते हैं तो ये समझ लीजिए कि आपकी ज़िंदगी का ना एक बहुत बड़ा हिस्सा मजबूत होने वाला है। तो इसलिए इस क्लास को पूरा एंड तक देखना, बस अगले 10 से 15 मिनट, उससे ज़्यादा नहीं। उतने में आप बहुत कुछ सीख जाएंगे और आपको उम्मीद हो जाएगी कि आज से आपको मैथ आने लगेगी। मतलब अगर आपको लग रहा है अब तक कि मैथ नहीं आती, नहीं आएगी ना, तो आज से आपकी उम्मीदें वापस आ जाएंगी। लेकिन बीच में क्लास को छोड़ के नहीं जाना है किसी को, जिनको भी सीखना है। जिनको नहीं सीखना है, बर्बाद ही होना है तो फिर हो जाओ, कोई नहीं रोक सकता आपको बर्बाद होने से, अगर आप खुद होना चाहते हो तो। आगे बढ़ें। क्लास थर्ड ग्रेड का ये मैथ है साथियों। इसमें क्या पढ़ना है जरा ध्यान से देखना। इसमें हम लिखे हैं इंग्लिश में, लेकिन इसको करना हिंदी में है। समझाएंगे सब हिंदी में, टेंशन नहीं लेने का। कह रहा है कि ten less than thirty four is, मतलब ये कहने का इनका ये है कि चौंतीस से दस कम, बताओ चौंतीस से दस कम कितना होगा, बस वही निकालना है। तो चौंतीस से दस कम कितना होगा, सबको पता है चौबीस होगा। लेकिन आप कहोगे इतना छोटा काहे को पढ़ा रहे हो, रोज यही जोड़े घटावा, क्योंकि ये जो बैच चल रही, जो अपडेट हो रहा है अभी प्रेजेंट टाइम में, ये आप देखो थर्ड ग्रेड की है। तो थर्ड ग्रेड वालों को हम इससे ज़्यादा हाई लेवल नहीं पढ़ा सकते हैं, ठीक। थर्ड ग्रेड का है मतलब जिनको मैथ सीखना है उनके लिए है, कक्षा तीन वाले बच्चे के लिए नहीं है। लेकिन जो शुरू से सीख रहे हैं उनको डायरेक्टली हम अभी अवकलन समाकलन बताने लगेंगे तो उन्हें नहीं समझ में आएगा, ठीक। अगला 53 से 20 सबट्रैक्ट करना है, तो 53 से 20 सबट्रैक्ट आप लोग आराम से कर सकते हो, ऐसे लिख के भी कर सकते हो। क्यों भैया, सभी कर सकते हो ना। थ्री में से जीरो जाएगा तो थ्री, अब फाइव में से टू जाएगा तो थ्री, ये हो गया। तो यहाँ पर हम थर्टी थ्री लिख सकते हैं। एक और भी तरीका है, वो तरीका कौन सा है, वो ये है कि आप फिफ्टी थ्री माइनस ट्वेंटी कर दीजिए। ऐसे बगल बगल में सबट्रैक्ट करते हैं, थ्री में से जीरो जाएगा तो थ्री और फाइव में से टू जाएगा तब थ्री। तो ये होता है आपका स्तंभ मेथड। ये एक हो गया कॉलम मेथड ना, स्तंभ कॉलम एक ही है, पंक्ति मेथड हो गया वो, ठीक है, समझ गए।
अगला ऐसे मुझे उम्मीद है कि सब आप लोग कर लेंगे। इलेवन मोर देन थर्टी वन, मतलब कि थर्टी वन से ग्यारह अधिक कितना होगा? तो भैया यहाँ पे एक चीज़ और आप समझ लीजिए, पता है क्या समझना है, समझाता हूँ। देखिए ये इसको तो सीख लिए, ठीक है, इसको मिटा देता हूँ। आ, ये अगर छोटे बच्चे बन के हम हल करें तो ये चीज़ें हमारे लिए थोड़ी कठिन हो जाती हैं, तो थोड़ा इनका आसान तरीका, जैसे हमें इलेवन सॉरी थर्टी वन में इलेवन ऐड करना है ना, तो इसको सबको आप लोगों को पता हो गया होगा कि यार ये बड़ी बात नहीं है, तो फोर्टी वन होगा, गलत हो गया, फोर्टी वन होगा ही नहीं, फोर्टी टू होगा, one one two three one four, है ना। इसको करने का एक और आसान तरीका देखिए, जैसे हमें थर्टी वन में इलेवन ऐड करना है ना, करना है ना, तो इसे हम ऐसे ना करके एक और तरीके से कर सकते हैं। वो तरीका कौन सा है, इसे थर्टी प्लस वन कर लीजिए, इसे टेन प्लस वन, ये तरीका ज़्यादा अच्छा रहेगा छोटे बच्चे बन के अगर आप करेंगे। वन में वन एड हो जाएगा, सबको पता है, बीच में प्लस, जीरो में जीरो तो जीरो रहेगा, थ्री वन फोर, यानी फोर जीरो फोर्टी में टू ऐड करोगे तो फोर्टी टू आएगा। ये स्टेप बाय स्टेप आपको सीखने में आएगा, सबको समझ में आ रहा है। जिनको हाई फाई देखना और ज़्यादा आगे लेवल का देखना है ना, लास्ट में अभी वीडियो आप स्किप करके देख लीजिए अगर आपको सिर्फ नंबर लेना है। हम अभी अपना नंबर शेयर करेंगे, उस पर संपर्क करके आप PVRstudy ऐप में जा करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपको ये सब स्किप करके आगे मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे अगर सब कुछ सीखना भैया तो स्किप नहीं करना, थोड़ा टाइम दे दीजिए। जितना आप बर्बाद कर देते हैं मोबाइल में, सोशल मीडिया पर, अपने फालतू के कमीने दोस्तों के साथ, उतना यहाँ अगर दे देंगे तो बहुत कुछ मिल जाएगा। चलिए सिक्सटी सिक्स से इलेवन कम कितना होगा भैया? सिंपल सा है, इसको भी सब्ट्रैक्ट कर लो यार। सिक्सटी सिक्स से इलेवन सब्ट्रैक्ट करो, फिफ्टी फाइव आएगा। इसको करने का एक और तरीका है, अगर आप कहो तो मैं बता दूं, बताऊं? इसको करने का एक और तरीका है, यही चीज़ मैं अगले पेज पे कर रहा हूँ, देखना। सिक्सटी सिक्स से इलेवन, ठीक है। देखो इसका एक तरीका ये है कि भैया सिक्सटी सिक्स को हम साठ धन छः लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। इलेवन को हम दस धन एक लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं ना। हमें क्या करना था, दोनों को घटाना था। हमने क्या किया, हमने सिक्सटी सिक्स को और इलेवन को एक नए नए रूप में लिखा है बस। तो वन सिक्स में से जाएगा तो फाइव और प्लस जीरो से जीरो जाएगा जीरो, सिक्स से वन जाएगा फाइव, यानी फाइव जीरो फिफ्टी में फाइव ऐड करना है तो फिफ्टी फाइव तो आएगा ना।
बोलो आएगा ना? आएगा। तो इसमें कौन सी बुराई है? ये मतलब एक है तो है, चाहे इसको करिए ऐसे, हम्म, चाहे ऐसे करिए। सबको समझ में आ रहा है जो मैथ सीख रहे हैं। देखिए ये क्लास हमारे कुछ ऐसे पेरेंट्स भी ज्वाइन करते हैं जो अपने छोटे छोटे नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों को पढ़ाने के लिए करते हैं, और वो खुद से पढ़ते हैं, मम्मियाँ पढ़ती हैं उनकी, चाची चाचा अंकल आंटी बाबा दादा पढ़ के उनको सिखाते हैं। मैं ये नहीं कहता हूँ कि बाबा दादा या अंकल आंटी उनको आता नहीं है। आपने अभी देखा होगा एक ट्रेलर कहीं ना, मैथ जानना और मैथ पढ़ाना दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। टीचिंग इज एन आर्ट, है ना? तो इसलिए करते हैं कि यहाँ से सीख करके कैसे क्या करना है वो बच्चों को सिखाते हैं, सिंपल सी है। चलिए आगे बढ़े, इतना हो गया। इस पेज पे कुछ छूटा था पीछे क्या? नहीं, हो गया, ये सब हो गया। आ, आगे क्या है देखिए, कह रहा है can you do another way, क्या आप इसे किसी और तरीके से कर सकते हैं, क्या आप इसे और किसी विधि से कर सकते हैं? आइए, यहाँ पर दो विधि दी गई है, क्या आप कोई तीसरी विधि लगा सकते हैं इनको जोड़ने का? देखो इसमें छः में तीन जोड़ोगे नौ, और भैया ये तीन को पाँच में जोड़ोगे आठ, यानी एट्टी नाइन आएगा। और छः में तीन जोड़ोगे नौ, पाँच तीन आठ, एट्टी नाइन आएगा। इसको कह रहा क्या और कोई तरीका है आपके पास? देखो हम ये तरीका कर सकते हैं, थर्टी थ्री को हम ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है भैया, हम्म, कोई डाउट नहीं। फिफ्टी सिक्स को भैया हम ऐसा लिख सकता हूँ बाबू, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को, जोड़ दीजिए नौ जीरो और ये आठ, यानी अस्सी में नौ जोड़ोगे तो नवासी। बोलो बात वही हुई ना, सब वही आया ना। तो ये आपका फर्स्ट मेथड हो गया, सेकंड मेथड हो गया, और आप इसे कह सकते हो कि भैया हो ये सी मेथड हो गया। किसी को कोई डाउट तकलीफ तो बता देना मेरे भाई, नहीं ना? आगे बढ़ें, चलिए अगला। अब आ गया जोड़ यानी एडिशन। ये बहुत सिंपल सा है, इसमें पहले हम कुछ हासिल वाले जोड़ करेंगे, कुछ बिना हासिल वाले करेंगे, बस आपको एंड तक देखते रहना है। हम मानते हैं कि आपको ये लगभग चीज़ें आ रही होंगी, लेकिन एक बात याद रखना, इसमें अगर मैं दस पॉइंट पढ़ाऊंगा आपको आठ पॉइंट आता होगा, लेकिन बीच में अगर आपको दो भी पॉइंट नहीं आता मेरे भाई ना, मिस कर गए ना, तो आगे की मैथ में आपको मुसीबत हो जाएगी। इसलिए आपको ये देखना जरूरी है, स्पीड डबल करके देखिए, लेकिन देखिए ज़रूर। और अगर आप इसे यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप बड़े भाग्यशाली हैं, क्योंकि ये कोर्स का सारा कंटेंट सिस्टम बाय सिस्टम सिर्फ PVR study के ऑफिशियल ऐप में मिलता है। यूट्यूब पर बहुत सारे कंटेंट हैं इस तरह के हमारे, लेकिन आपको अगर अच्छा वाला फीलिंग लेना है ना, बढ़िया वाली वीआईपी वाली, आप ऐप में ज़रूर आना एक बार।
चलिए इनको जोड़ना है, इनका तरीका सिंपल में है, ऐसे जोड़ लीजिए। सेवन में वन ऐड करेंगे एट और थ्री में टू ऐड करेंगे थ्री टू फाइव। इसको भी ऐसे कर लीजिए, नाइन में वन ऐड करेंगे टेन, टेन का जीरो याद रखना, कैरी आया वन, और फाइव थ्री एट, एट में वन नाइन। कोई समस्या परेशानी तो बता देना, टेंशन नहीं लेने का। इनको ऐड करिए, देखिए लास्ट के दो डिजिट, तो नाइन फाइव फोर्टीन यानी नौ पाँच चौदह, हासिल आया एक, याद रखना इसे भूलना नहीं। अब ये नौ में जीरो जोड़ोगे तो कितना होगा, नौ ही रहेगा, हासिल एक कितना हो जाएगा फिर दस, दस का जीरो, फिर से हासिल आया एक। अब तीसरा अंक तो यहाँ बचा नहीं, इसमें जोड़ देंगे दो। क्यों सही लिखा है, गलत है यार ये, सही है। ये सौ मान लो, इसको भी सौ मान लो तो दो सौ हो गया, और ये पाँच था एक, इसमें आएगा चार, सही है। अब इधर आ जाइए, सबसे पहले हम ऐसे क्वेश्चन करेंगे जिसमें हासिल नहीं आता है, जैसे चार दो छः, तीन एक चार, आठ तीन ग्यारह, कोई डाउट नहीं ना इसमें। आगे बढ़ें, सात चार ग्यारह, हासिल एक, तीन एक चार, एक पाँच, क्यों भाई सेवन में फोर ऐड किया कितना हुआ इलेवन ना, इलेवन ऐसे लिखते हैं, तो इलेवन का एक नंबर यहाँ लिख दिया और एक ये हासिल बच गया था, इसको यहाँ लिख लो। अब थ्री वन फोर और ये वन एड हो गया फाइव, नौ सात नौ छः पंद्रह ना, क्यों सही है, नाइन सिक्स फिफ्टीन। ऐसे इधर आ जाएंगे, सेवन सिक्स थर्टीन, कैरी आया one, three two five one six और नाइन वन टेन। जल्दी लिख लीजिए, कोई डाउट है तो बताइए। मैं बार बार एक ही अनुरोध करूंगा कि आप क्लास को पूरा देखेंगे। अगर आपको मैथ सीखना है, नहीं आती ना, तो पूरा देखें। एक बात याद रखें, कभी-कभी हमें किसी का मोटिवेशन देख के बहुत जुनून चढ़ता है, एकदम जोश इतना चढ़ता है कि हम आसमान से कूद जाएं ज़मीन पे, लेकिन वो जोश एक दो घंटे बाद ठंडा पड़ जाता है। तो ऐसे जोश का कोई मतलब नहीं है। ऐसा जुनून होना चाहिए, वो हमेशा लगा रहना चाहिए। कहते हैं ना, एक आग सीने में धधकनी चाहिए, और वो तब तक जब तक वो मिले ना जिसे आप चाहते हो। मतलब जिसे का मतलब ये जो चाह रहे हो, बाकी तो इंसानों की कोई कदर नहीं दुनिया में आजकल, कोई वैल्यू नहीं। आगे बढ़ें, कोई डाउट नहीं ना इसमें। ये फालतू की चीज़ें मिटा देनी, अगल बगल में देख करके लोग कंफ्यूज में जाएंगे ना, मतलब कंफ्यूजन में रहेंगे। अब कुछ स्टोरी क्वेश्चन होगा जो इंग्लिश में होगा उसे मैं हिंदी में पढ़ के बताऊंगा। याद रखना इंग्लिश हमें भी नहीं आती है, मजबूरी में इंग्लिश लिखा गया है, क्यों सुन लीजिए। आपने सुना होगा अक्सर भैया ये हमारा क्या है, कमर्शियल गाड़ी है, ये कमर्शियल वाहन है, सुने हो कभी? आ, हमारे यहाँ बिजली का बिल जो है ना दुकान पे कमर्शियल आता है, इंग्लिश शब्द है ना, लेकिन जानते हो ना कमर्शियल को कभी कोई हिंदी में वाणिज्यिक या व्यावसायिक नहीं बोलता, ऐसे ऐसे कुछ होता ना हिंदी।
होता है ना। आजकल तो यूपी बिहार वाले गाली भी इंग्लिश में देते हैं यार, वो लोग जो पढ़े लिखे नहीं हैं। कुछ याद आया आपको? तो फिर कुछ चीज़ें होती हैं जो हम सिर्फ इंग्लिश में ही जानते हैं, इंग्लिश में ही सीखते हैं। जैसे ट्रेन आप देख लो, हाँ ट्रेन वगैरह क्या है, इंग्लिश का शब्द तो है ना शायद। तो अक्सर लोग सब ट्रेन ही बोलते हैं ना, छोटा बच्चा भी जानता है ट्रेन किसको बोल रहे हैं। कोई रेलगाड़ी कहता है हम रेलगाड़ी जाएंगे, हाँ अक्सर सुनते हो कहीं रेलगाड़ी? बहुत कम आपको सुनाई पड़ेगा रेलगाड़ी शब्द। ट्रेन से हर कोई बोलता है, किससे आ रहे हैं? ट्रेन से आ रहे हैं, हाँ समझ रहे हो, प्लेन से, फ्लाइट आ रही है, फ्लाइट से। कभी सुनते हो कि हवाई जहाज़ से जाएंगे? नहीं ना। तो अक्सर बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग सिर्फ इंग्लिश में ही यूज करते हैं, हिंदी में नहीं करते हैं। तो छोटी छोटी चीज़ें इसलिए इनको इंग्लिश में लिखा गया है, बाकी आगे चल के हिंदी में ही रहेगा, हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्सचर रहेगा। तो हमारे यहाँ ऐसे भी छात्र हैं जो तमिल बोलते हैं, भोजपुरी वगैरह बोलते हैं, या बंगाली वगैरह बोलते हैं, या मराठी बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं, वो हिंदी अगर नहीं समझ पाते अच्छे से, इसलिए दोनों लैंग्वेज मिक्स करके रहता है। लोगों की टेंशन रहती है इंग्लिश का लिख दिया, इसलिए इतना मैं बीच में ज्ञान दे रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ें। क्या कहता है कि a factory made 270 bulbs on the first day and second day कितना बल्ब मेड कर रही 123। How many bulbs did the factory made all together? मतलब फैक्ट्री कुल मिला के टोटल कितने बल्ब बनाई ना, यही ना। आप लिखोगे first day factory made bulbs equal, first day factory made bulbs equal 270, second day factory made bulb equal 123, factory made total bulbs equal, factory made total bulbs equal, इसको ऐड कर देंगे 3729। कोई डाउट नहीं ना। इसको हिंदी में कैसे लिखेंगे? आप ऐसे लिखेंगे फैक्ट्री मतलब कंपनी, हम्म यही होता है ना। कंपनी पहले दिन, कंपनी द्वारा, कंपनी द्वारा पहले दिन बनाई गई बल्बों की संख्या बराबर 270। कंपनी द्वारा पहले दिन बनाई गई बल्बों की संख्या बराबर 270। कंपनी द्वारा दूसरे दिन बनाई गई बल्बों की संख्या बराबर 123। नीचे लाइन में लिखेंगे कंपनी द्वारा बनाई गई कुल बल्बों की संख्या बराबर, कुल बल्बों की संख्या बराबर, दोनों जोड़ देंगे, बस हो गया 393। पढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। कह रहा a shopkeeper Rafi had 153 candle. बहुत आसान है, इसमें से आपको थोड़ा थोड़ा इंग्लिश का भी ज्ञान हो जाएगा।
कह रहा आ शॉपकीपर, शॉपकीपर मतलब होता दुकानदार, रफ़ी मतलब एक लड़के का नाम है, इसने एक सौ तिरपन कैंडल रखा है, इसके पास में एक सौ तिरपन कैंडल है। Paras give him two thirty seven more candle, Paras उसका नालायक दोस्त था एक, जो उसे दो सौ छत्तीस कैंडल और दे दिया, ले बेल रख ले और ले, समझ रहे हो। फिर कह रहा how many candle does Rafi now, अब रफ़ी के पास कितने कैंडल हो गए। कैंडल मतलब मोमबत्ती, दिवाली वगैरह अब देखे हो ना जलती है ना, दिए गायब हो गए आजकल, मोमबत्ती जलने लगी। तो क्या करना है, अब लिखो shopkeeper Rafi has candle equal one fifty three, Paras give him candle equal two thirty seven, now Rafi has total candle equal seven three ten, carry आया one, five three eight one nine two one three, बस हो गया। हिंदी में ऐसे लिखेंगे, दुकानदार रफ़ी के पास कुल मोमबत्तियों की संख्या बराबर एक सौ तिरपन, उसके दोस्त पारस के द्वारा दी गई मोमबत्तियों की संख्या बराबर दो सौ सैंतीस। अब रफ़ी के पास कुल मोमबत्तियों की संख्या बराबर कितना, तीन सौ नब्बे। डन, कोई डाउट परेशानी टेंशन नहीं। चलो आगे बढ़ें, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को, any doubt any tension any परेशानी तो बता देना। अगला कह रहा है कि a train compartment is carrying one thirty two people. एक ट्रेन का कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट मतलब जानते हो आप, डिब्बा मान लो, कहते हैं ना ट्रेन का डिब्बा होता है, हमारा भाई बी वन कोच है, हमारा ए वन कोच है, जनरल कोच है, स्लीपर कोच है, देखे हो ना ट्रेन, रेलगाड़ी अभी जो बोल रहे थे, देखो ट्रेन आया ना, ये भी इंग्लिश वर्ड है, इसको कहीं हिंदी में लिखेंगे उसमें भी ट्रेन लिखते हैं, रेलगाड़ी नहीं लिखते। हम्म, तो कह रहा है कि एक ट्रेन के कंपार्टमेंट में वन थर्टी थ्री पीपल, मतलब या इंसान, आप लोग हम लोग जैसे यात्रा कर रहे हैं, एंड अनदर कैरिंग वन ट्वेंटी थ्री, दूसरा कितना ले जा रहा है वन ट्वेंटी नाइन। तो पूछ रहा है नीचे how many people are there in both the compartment, तो दोनों कंपार्टमेंट में मिला करके कुल कितने लोग यात्रा कर रहे हैं, बताओ, बता लोगे ना। आप लिखो number of people in first compartment equal one thirty two, number of people in first compartment equal one thirty two, number of people in second compartment equal one twenty nine. अब लिखो number of total people in both compartment equal nine two eleven, carry आया one three two five one six one one two. समझ में आया ना। हिंदी में लिखेंगे कि ट्रेन के पहले बोगी में, पहले डिब्बे में कुल व्यक्तियों की संख्या बराबर 132। ट्रेन की दूसरी बोगी में या दूसरे डिब्बे में कुल व्यक्तियों की संख्या बराबर एक सौ उनतीस। फिर नीचे लिखेंगे दोनों बोगियों में या दोनों डिब्बों में कुल लोगों की संख्या बराबर दो सौ इकसठ। मैं सामने से बीच बीच में गायब हो जाता हूं जिससे आप लिख सको, ठीक है। देखिए तो भैया आज का ये सेशन यहीं पे खत्म होता है। इतना देर में मैंने आपको बहुत कुछ सिखा दिया है ना। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप हमारा फुल पैकेज ले सकते हैं। PVR Study के ऑफिशियल ऐप में जाएं या फिर हमें सिंपल सा इस नंबर पर लिख कर भेजें ज्वाइन जेड एल एम। ध्यान रहे अगर आप इसे यूट्यूब पर देख पा रहे हैं, इसका ऐप में कंप्लीट कोर्स लेना है अगर, ये चीज़ लिख के तभी भेजेंगे। इसके कुछ चार्जेज भी लगते हैं, यहाँ पे लिखे गए हैं। इनकी वैलिडिटी होती जैसे आपके मोबाइल की रिचार्ज की वैलिडिटी वैसे ही। इसके पीछे क्या फैक्टर है मेरे भाई, समझ लीजिए ध्यान से। पहला नंबर तो इसमें 18% गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ता है। हुँ? सब कुछ आजकल ऑनलाइन होता है, आपको पता है। दूसरा बात, फोर्टीन रुपये पर जीबी जितना डाटा आप कंज्यूम करेंगे उसके हिसाब से ऐप वाली कंपनी को देना पड़ता है ये बैंडविड्थ। और थर्ड, ऐप्स कंपनी को हम लोग का इंटरनल मामला है, कुछ रेंट हर मंथ एक्स्ट्रा मतलब देना होता है। तो कुल मिलाकर के आपको जो दिखता है सिक्स डबल नाइन ना, ये हम लोग को लगभग वन फाइव जीरो के लगभग मिलता होगा, सब कुछ निकाल के जोड़ घटा के। और इसमें से अगर जितने भी एम्प्लॉय लोग हैं साथ में जो आपकी हेल्प करते हैं उनका निकाल दिया जाए तो भैया दस बचता होगा हमारे लिए। ये हाल है, समझ रहे हो। अगर आप लोग इस दर्द को समझें तो शिक्षा के क्षेत्र में थोड़ा अपना योगदान देंगे तो आगे हम आपको और बेहतर दे पाएंगे। आपने देखा होगा कि पीछे जो आपको क्लासें दिखाते थे उनकी क्वालिटी काफ़ी गड़बड़ रहती थी, क्योंकि इतनी सुविधाएं नहीं थी, इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, हमारे पास नहीं थी, दुनिया में तो थी, है ना। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। यूट्यूब पर ऐसे वीडियो आपको आते रहेंगे, मिलते रहेंगे। और हाँ, एक चीज़ और, आ, अगर आप इस समय अभी इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो इसका जो अगला पार्ट है कब आएगा पता है? आज के तीन दिन बाद, आज के तीन दिन बाद आएगा। टेलीग्राम पर इसका सारा सूचना हम आपको दे देंगे, आप हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि टेलीग्राम पे सारी क्लास का लिंक, पीडीएफ, ये जो पढ़ाया हूँ इसका बिल्कुल फ्री में पीडीएफ देंगे हम, इसका कोई पैसा नहीं लगेगा पीडीएफ का। हमें टेलीग्राम पे एक बार जरूर ज्वाइन कर लेना। और हाँ, अभी आज जो इस वीडियो को देख रहे हैं लोग वो जान लें आज अठारह है ना, अठारह दिसंबर है, उन्नीस बीस इक्कीस, उन्नीस बीस छुट्टी रहेगी आपको, तो इक्कीस दिसंबर को आपका इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा, ठीक है। इक्कीस दिसंबर को इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा, इक्कीस दिसंबर को आएगा, और बीस दिसंबर को मैं आपको लाइव आने को बोला हूँ तो बीस को मैं लाइव आऊँगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you. हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना, और उम्मीद कभी नहीं खोना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। मैथ सीखने की उम्मीद आपकी वापस आ जाए, हमारी पूरी कोशिश रही। और अगर आपने लास्ट तक वीडियो को देखा तो एक बार कमेंट करके जरूर बोलिएगा कि हाँ मैंने पूरा देखा। हम आपको दिल से बहुत बहुत शुभकामनाएं देंगे अगर आप ये कमेंट करेंगे।